अस्सलाम वालेकुम, कैसे यूट्यूब फैमिली? उम्मीद है आप लोग सब ठीक ठाक होंगे। हम लोग भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। आज हम लोग आप लोगों के साथ एक Magic Powder, जिसको आप चूरन भी कह सकते हैं, डाइजेशन के लिए बनाने की रेसिपी share करेंगे। उसको बनाने का तरीका आप लोगों के साथ share करेंगे। मैं एज ए न्यूट्रिशनिस्ट आप लोगों के साथ Ramadan से पहले इसको share कर रही हूँ ताकि काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। Ramadan में हम लोगों के खाने की रूटीन भी चेंज होती है और उसके बाद हम लोग खाने भी fried चीज़ों का काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, तो काफ़ी ज़्यादा हार्ट बर्न, स्टमक का इशू, गैस, ये सब इशू रहते हैं। तो उसके लिए घर में बहुत ही ईज़िली अवेलेबल INGREDIENTS हैं, उनको लेके आप ये पाउडर बना सकते हैं। और इसका फ़ायदा ये है कि आप ये जल्दी से ख़राब भी नहीं होते हैं, आप इसको बना के कई महीनों तक रख सकते हैं। इसमें कुछ भी ऐसे INGREDIENTS नहीं है जो ख़राब होने वाले हैं। ये वो प्रॉब्लम्स हैं जो आजकल बहुत ही कॉमन फेस की जाती हैं हम लोगों के lifestyle की वजह से, खाने की वजह से, लेट खाने की वजह से। तो अगर आप इनमें से कोई भी प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो आप दिन में टू टाइम्स इस पाउडर का यूज़ करेंगे और रेगुलरली इसको यूज़ करेंगे तो इंशाल्लाह बहुत जल्दी आपके ये सब इशू सॉल्व हो जाएंगे। ख्याल में तो ये बना के हर वक्त घर में रखना चाहिए आपको। कभी भी ये इश्यूज़ तो हम लोगों की डेली रूटीन के हैं, तो उसमें ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो इसको बनाने के लिए भी हम लोगों को बहुत ही ज़्यादा कुछ ख़र्चा भी नहीं आता, कोई ऐसे INGREDIENTS भी नहीं है कि जो हमें बहुत ही मुश्किल से मिले। बहुत ही ईजिली INGREDIENTS इसमें इजीली घर में अवेलेबल INGREDIENTS इसमें यूज़ होते हैं। तो इसको बनाने से पहले हम लोग इसके INGREDIENTS की डिटेल आपके साथ share करते हैं। हमने इसको बनाने के लिए 1 tsp black Zeera लिए, जो नॉर्मल घर में ज़ीरा हम यूज़ करते हैं वही Zeera, 1 tsp Meethi dana 1 tsp, और ये ड्राई वाला जिंजर है। अगर आपके पास 1 tsp इतना लेना है कि 1 tsp के अकॉर्डिंगली हो, तो अगर आपके पास Dry Ginger नहीं है तो आपके पास अगर जिंजर पाउडर है तो 1 tsp ginger powder इसमें ऐड कर सकते हैं। और साथ ही Ajwain 1 tsp, Fennel Seeds, सौंफ 1 tsp, 1 tsp Dry Mint जिसको मैंने खुद ही ड्राई किया हुआ है और घर में रखा हुआ क्योंकि कावे में और सब चीज़ों में ये बड़ा रेगुलरली यूज़ होता है। हाफ टी स्पून हम इसमें Black Salt ऐड करेंगे, एक छोटे वाली ग्रीन वाली इलायची मैं Black Salt इसमें ऐड करेंगे। और तो आज मैं आप लोगों का एक और कॉन्सेप्ट जो बड़ा रेगुलरली मुझे सुनने में आता है, अक्सर लोग कहते हैं कि अगर आप हाइपरटेंशन के पेशेंट हैं तो आपको Black Salt यूज़ कर लें, इसका कुछ नुकसान नहीं है। बट अगर आप इसको साइंटिफिकली देखो तो Black Salt में भी सोडियम की मिकदार उतनी ही होती है जितनी एक नॉर्मल सॉल्ट में होती है। बट इसका फ़ायदा ये है कि ये डाइजेशन के जो प्रॉब्लम्स होते हैं उनको सॉल्व करने में काफ़ी हेल्प हेल्पफुल रहता है और टेस्ट वाइज भी बहुत अच्छा होता है। बट हम इसमें थोड़ी सी मिकदार में एज़ कंपैरेटिवली अदर ingredients हम लोग इसमें बहुत ही थोड़ी सी मिकदार में इसको यूज़ कर रहे हैं। तो अब हम ये ingredients हो गए। अब एक जो भी आपके पास मिक्सी ऐसे हो जिसमें आप नॉर्मल घर में चीज़ें ग्राइंड करते हो तो सब ingredients हम इसमें ऐड करके इसको पाउडर की फॉर्म में बना लेंगे। तो पहले हम सब ingredients इसमें ऐड कर लेते हैं। सब ingredients को मैंने इसे मिक्स मिक्सी में डाल दिए। जो ड्राई वाला जिंजर था मैंने उसको तोड़ के इसमें ऐड किए। ड्राई वाले जिंजर को आप हम लोगों की जो नॉर्मल लाइफ में वर्ड यूज़ होता है वो Sund का वर्ड यूज़ होता है। तो अभी मैंने इसको वन मिनट के लिए ग्राइंड किया। आपने इतना इसको ग्राइंड करना और बहुत ही इजीली ये ग्राइंड हो जाता है। ये पाउडर बनाने के लिए आपको वन मिनट भी ज़्यादा है, आप बहुत ही जल्दी सब अपने ingredients लेने, मैया करने और इनको ग्राइंड कर लेना। तो ये देखिए ये ऐसे पाउडर की फॉर्म में रेडी हो गए। तो अब आप इसको किसी भी जो एयर टाइट कंटेनर हो आप उसमें इसको डाल के आप इसमें रख लें और ये आ, कितने मंथ तक ये ख़राब नहीं होते। चलिए अब हम आप लोगों के साथ share करते हैं कि आपने इसको यूज़ कैसे करना है। नहीं, ऐसे ही किसी भी कंटेनर में इसको डाल के रखना है और उसके बाद आपने कोई भी घर में जो स्मॉल वाली ये 1 tsp आप यूज़ करते हैं, 1 tsp आपने इस इसमें से लेना है और साथ ही नॉर्मल वाटर जो है उसके साथ आपने इसको यूज़ करना है। Morning में नाश्ते के बाद एक दफ़ा और रात को खाने के बाद आपने 1 tsp water के साथ ही ऐसे इसको यूज़ करना है। इसके रेगुलर यूज़ से आपके बहुत ज़्यादा जो डाइजेशन के प्रॉब्लम्स हैं वो इंशाअल्लाह ताला सॉल्व हो जाएंगे। और आप बना के इसको वैसे भी घर में रखो।
हम लोग डाइजेशन के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए मार्केट से बहुत ही एक्सपेंसिव और उसमें केमिकल्स भी एडिड होते हैं, वो चीज़ें यूज़ करते हैं जो हेल्थ के लिए अच्छी नहीं होती हैं। तो ये तो बहुत ही देसी सा तरीका है जिसको हम लोग हमारे किचन में बड़े आसानी से अवेलेबल जो ingredients हैं उनके साथ बना सकते हैं और पूरी तसल्ली के साथ इसको यूज़ कर सकते हैं कि इसमें कोई केमिकल्स एडिड नहीं है और बहुत ही प्योर और बहुत ही अच्छे तरीके से हमने इसको खुद रेडी किया और इसका रिज़ल्ट भी हंड्रेड परसेंट गारंटी है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। आप Ramadan में आप इसको अफ्तारी के बाद 1 tsp नॉर्मल water के साथ आप यूज़ कर सकते हो, सहरी में नहीं, अपने अफ्तारी में सिर्फ इसको यूज़।